अस्सलामुअलैकुम वीवर्स, आज हम बनाने जा रहे हैं एक बहुत ही ज़्यादा हेल्दी और टेस्टी डिश Chicken soup, जिसमें हमने बहुत सारे वेजीज भी डाले हैं। इसको बनाने के लिए हमने लिया है 300 ग्राम चिकन बोन्स यानी हड्डियों के साथ। आप भी इसको हड्डियों के साथ लें तो इसका टेस्ट बहुत अच्छे से आएगा। फिर हमने डाला है पाव कप मटर, यहाँ पर हमने फ्रोज़न मटर लिया है, आप चाहें तो फ्रेश वाला भी डाल सकते हैं। और आधा कप गोभी का फूल, पाव कप स्वीट कॉर्न, आधा कप कैरेट यानी गाजर जिसको हमने बारीक बारीक काट लिया है, और आधा कप बीन्स उसको भी हमने बहुत बारीक से काट लिया है। आप अपनी पसंद के वेजिटेबल्स भी इसमें यूज़ कर सकते हैं। फिर हम इसमें डालेंगे आधा आधा टीस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट, और हम डालेंगे इसमें अब आधा टीस्पून काली मिर्च का पाउडर। सारी चीज़ों को डालने के बाद अब हम डालेंगे आधा टीस्पून हरी मिर्च का सॉस यानी ग्रीन चिल्ली सॉस, और आधा टीस्पून टोमेटो सॉस, एक टीस्पून सोया सॉस। ये इसके इसको अच्छा सा टेस्ट देने में हेल्प करते हैं। फिर हम डालेंगे इसमें तीन ग्लासेस तक पानी। अगर आप नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और हमारे रेसिपीज़ को लाइक और शेयर करना ना भूलें। फिर हम इसमें डालेंगे एक चम्मच तक नमक, या फिर आप अपने टेस्ट के मुताबिक डाल सकते हैं। सारी चीज़ों को डालकर हम कुकर का ढक्कन बंद करके उसको चार से पाँच सीटी आने तक अच्छे से पका लेंगे, ताकि जो भी वेजीज, वेजिटेबल्स और चिकन है वो अच्छे से गल जाए। देखिए इस तरह हम बाहर निकाल लेंगे और उसको श्रेड कर देंगे। दूसरी तरफ हमने एक बाउल लिया है, उसमें दो टीस्पून तक हमने कॉर्नफ्लोर लिया है और आधा कप पानी डालकर उसकी एक फाइन स्लरी बना ली है। इसका कंसिस्टेंसी इस तरह से होना चाहिए। इसको हम साइड में रख देंगे। दूसरी तरफ हम जो वेजिटेबल्स हमारे बॉईल हुए हैं उसको थोड़ा-थोड़ा हल्के से मैश करके उसमें नमक टेस्ट करके थोड़ा सा ऐड कर देंगे। यहाँ पर हमने आधा चम्मच नमक ऐड किया है, आप अपने टेस्ट के मुताबिक डाल सकते हैं। फिर हम उसमें श्रेड किया हुआ चिकन, जिसको हमने ऐसे इस तरह से रेशे निकाल लिए थे, वो डाल दिया। और बारीक कटा हुआ स्प्रिंग अनियन यानी कि प्याज की पत्ती, वो भी थोड़ा आधे कप तक हमने डाल ली। और एक टेबल स्पून तक हमने हरा धनिया, उसको भी बारीक काट लिया था। सारी चीज़ों को डालकर हम अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें डालेंगे स्लरी जो कि हमने बना के रख ली थी कॉर्नफ्लोर वाली। मिक्स करके अब हम इसमें डालेंगे अंडे। दो अंडों को हमने अच्छे से बीट कर लिया था। अब हम इसको स्लोली स्लोली इस तरह से ऐड करेंगे एक तरफ से, और दूसरे हाथ से हम चम्मच हिलाते रहेंगे कंटिन्यूसली। देखिए इस तरह से इसका टेक्सचर कितना खूबसूरत, कितना अच्छा आया है। अगर आप चम्मच नहीं हिलाएंगे तो इस तरह का टेक्सचर नहीं बनेगा। हम इसको कुछ देर के लिए पकाएंगे। देखिए हमारा बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और हेल्दी Corn soup तैयार है। अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो तरकारी या सब्जियों को और थोड़ा मैश कर दें। इस पर हम कोई भी नूडल्स लेकर उसको डीप फ्राई करके उसके ऊपर गार्निश कर दें। ये Soup पीते हुए क्रिस्पी क्रिस्पी खाने में बहुत मज़ा आएगा। इसको आप गर्मा गर्म सर्व करें और ख़ुद भी एंजॉय करें। हमारा वीडियो देखने के लिए थैंक यू.